Hello everyone, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला यहाँ पे DSG versus MICT, Durban versus MI Cape Town and ये मुकाबला होगा at the Durban cricket ground. एक बहुत ही अच्छा मुकाबला होगा यहाँ पे एंड इस गेम में होंगे वो नए प्लेयर कार्ड्स जिनकी मैं बात कर रहा था, तो आगे होंगे वो डिस्कस। इंश्योर कि आप प्रीव्यू स्टार्ट टू एंड देखिए एंड याद रखिएगा कि जो कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शंस है मैं वो थ्रू द प्रीव्यू ही डिस्कस करूंगा एंड ना कि टीम पे एंड तक। तो इंश्योर कि आप प्रीव्यू स्टार्ट टू एंड पूरा का पूरा देखिए। तो without wasting any further time let's get straight into it. DSG versus MICT at Kingsmead Durban. मेरी विन प्रेडिक्शन इस गेम के लिए टुवर्ड्स DSG। एंड मुझे लग रहा है कंडीशंस के हिसाब से थोड़ी ज्यादा स्ट्रांग है, बहुत सारी बैटिंग पावर है इनके पास जो काफी काम आ सकती है, specially in the absence of Rashid Khan. So, mini GLs and small leagues हम खेलेंगे in our regular proportion and small leagues ensure कि आप MyMaster11 पे खेलिए, वहां पे है 50k का free giveaway for every game, so ensure कि आप वो चांस ना मिस करें क्योंकि ये गिव अवेज बार बार नहीं आते। सो उस मौके का पूरा फायदा उठाइए एंड मिनी जीएल्स खेलिए ऑन Dream11, MyFab11, जो भी ऐप आपको पसंद है। ये है 50,000 का free giveaway, so don't miss out on this chance. And uh, अब चलते हैं आगे के प्रीव्यू की तरफ। उसके पहले इंश्योर कि आप हमें at the rate fantasycricpro पर ज्वाइन कर लीजिए अभी के अभी। ऐप का रादर टेलीग्राम का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। And like always remember to like, comment, share and subscribe. Weather report की बात की जाए तो पहले गेम में हमने देखा कि रेडार क्लियर था दो दिन पहले जब मैंने रिकॉर्ड किया, एंड अब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ गेम डे एंड अब तक ग्वेकोबा में बारिश हो रही है। इस गेम के लिए भी कुछ रेन के चांसेस हैं, सो लेट्स सी कि कैसा जाता है ये मुकाबला। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो डर्बन में बहुत सारी क्रिकेट हुई थी, ऑस्ट्रेलिया की सीरीज हमें देखने को मिली, बहुत सारे बैटिंग फेवर्ड पिचेस थी, but South Africa rather SA twenty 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 three में हमने देखा कि डर्बन पे कुछ स्लो पिचेस भी थी जहां पे बैटिंग करना थोड़ा सा ट्रिकी था। बट ऑल इन ऑल जो हमने यहाँ पे रिसेंट क्रिकेट देखी है उस हिसाब से यहाँ पे हमें बहुत सारे रन देखने को मिलना चाहिए। तो एकदम आतिशबाजी एंड है हमारे पास डर्बन के भगवान एनरिक क्लासन, तो एक बहुत अच्छा मुकाबला यहाँ पे होना चाहिए क्योंकि है short boundary dimensions. Expected playing 11 की बात की जाए तो वी स्टार्ट विद DSG। यहाँ पे है Quinton de Kock, Kyle Mayers, Matthew Breetzke या टोनी डिजोजी, वो उस स्लॉट में एनरिक क्लासन, निकोलस पूरान, फिर यहाँ पे जे जे स्मर्ट या बनुका राजपक्सा, फिर ड्वेन प्रिटोरियस, वियान मुल्डर, केशव महाराज जो इस टीम के leader, Reece Topley and Junior Dala. तो एक बहुत ही अच्छी टीम है ये, बहुत सारे ऑप्शंस हैं इनके पास specially with the bat. MIC तो ओपनिंग कॉम्बिनेशन के इनके लिए लास्ट ईयर एक बहुत बड़ा हेडेक था एंड मे बी बात कुछ ऐसी हो। टॉम बैंटन को लाए हैं वो as one more new opening option, देखते हैं कि उन्हें खिलाया जाता है कि नहीं। अभी के लिए उन दो स्लॉट्स में Grant Roelofsen and Ryan Rickelton one down, Dewald Brevis, Rassie van der Dussen two down, Dewald Brevis three down, Liam Livingstone, फिर है Sam Curran, George Linde, Kieron Pollard, इनका नंबर थोड़ा ऊपर नीचे यहाँ पे हो सकता है, Duan Jansen, Kagiso Rabada and one between Ollie Stone and Ollie Stone and Nuwan Thushara. तो इंटरेस्टिंग होगा टू सी कि यहाँ क्या ये एक्स्ट्रा पेसर खिलाते हैं या क्या वो टॉम बैंटन के साथ जाते हैं, क्योंकि ये टोटली बैटिंग फ्रेंडली कंडीशंस हमें देखने को मिल सकते हैं। So will be interesting to see how the playing 11 lines up. तो ये हुई मेरे एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11। अब चलते हैं straight to the home team Durban Super Giants and we start with Quinton de Kock, the big player of the day. तो ये ओपनिंग विकेट कीपर बैटर, बहुत ही अटैकिंग प्लेयर। इंटरेस्टिंग डेटा यहाँ पे हमने जो ऐड किया हुआ है आप देख सकते हो, in the blue and green card versus MICT ये दो मैचेस खेल चुके हैं, 74 रन है इनके एंड 151 का strike rate. So very good record and at Durban 14 matches 468 run, 157 की स्ट्राइक रेट एंड 43 की average. So absolutely amazing numbers at this venue. And अगर आपको रिसेंट वर्ल्ड कप याद है, बहुत सारे 100 भी मार के आ रहे हैं। So of course the first and obvious captaincy vice captaincy choice Quinton de Kock. ज्यादा इन पे मैं अपना समय नहीं बर्बाद करूंगा क्योंकि इतने अच्छे प्लेयर हैं। इनका मेन थ्रेट क्या है कि अप फ्रंट कुछ मूवमेंट हो तो इन्हें तकलीफ हो सकती है, ये आपको दिख रहा है फर्स्ट इनिंग्स के रिकॉर्ड में। एंड प्लस जब आप रिस्ट ड्रॉप का सेक्शन पढ़ते हो तो थोड़ी सी मूवमेंट अप फ्रंट वहां पे तकलीफ हो सकती है एंड ऑफ स्पिन के सामने कभी कभार इन्हें तकलीफें हो सकती है। बट उसके अलावा एक काफी अच्छे प्लेयर एंड टीम में तो बिल्कुल रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टनसी चॉइस भी बिल्कुल है। तो ये हुई क्विंटन डिकॉक की बात। चलते हैं काइल मेयर्स की तरफ, opening batter and part time pacer. ये कभी कभार आके पावर प्ले में कुछ ओवर्स कर देते हैं। फॉर्म इनके साथ नहीं रहा specially in that England series and first innings का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, सेकंड इनिंग्स में भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है इनका, बट क्योंकि पिच बैटिंग के लिए अच्छी होगी एंड उसके अलावा ये भी हो सकता है कि इन्हें वापस कुछ ओवर्स मिल जाए, तो वो हिसाब से ठीक ठाक चॉइस है। प्रॉब्लम क्या है इनके साथ, स्ट्राइक रोटेशन। जब आप इनको स्टंप टू स्टंप डालोगे तो ये स्ट्राइक रोटेट करने में इन्हें बहुत तकलीफें हो सकती है वहां पे, बट अभी के लिए मेरे हिसाब से एक ठीक ठाक चॉइस है। रिस्क तो इनके साथ हमेशा रहेगा। उनकी डेटा की बात की जाए तो वर्सेस MICT एक मैच में 34 रन, अच्छा अच्छा खासा स्ट्राइक रेट एंड एक विकेट। एट डर्बन तीन मैचेस खेल चुके हैं, 78 रन स्ट्राइक रेट अच्छा है, बट रन कुछ खास नहीं है, not even 30 run a game and wicket सिर्फ एक है यहाँ पे। सो, मेरे हिसाब से एक 50-50 choice, call to be taken post the toss. Matthew Breetzke एक बहुत अच्छे प्लेयर है, इंप्रेसिव रहे हैं ऑफ लेट। I think जो हमने इनकी थोड़ी सी झलकियां देखी है इवन इन इंटरनेशनल क्रिकेट, वो बड़ी पारी अब तक पेंडिंग है, बट I think इस साल इन्हें ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए फॉर डर्बन। लास्ट ईयर काफी खराब मैनेजमेंट, इन्होंने ओपनिंग में भी बॉलिंग ऑलराउंडर्स खिला दिए हैं, बट I think इस साल मौका बेटर होना चाहिए इनका एंड काफी अच्छी तरीके से इन्होंने कुछ गेम्स फिनिश किए थे जो लास्ट ईयर इन्हें मौके मिले थे।
MICT के खिलाफ खेले थे लास्ट ईयर एक मैच 34 रन 148 का स्ट्राइक रेट एंड uh, ये एक विकेट एक एरर है बिल्कुल। एंड एट डर्बन 2 इनिंग्स ये खेल चुके हैं, 53 रन एंड 115 का strike rate. Ignore the wicket part, वो एक एरर है, अभी तक हम इन कार्ड्स पे काम कर रहे हैं तो एक आध एरर आपको यहाँ वहाँ देखने को मिल सकता है। टॉनी डिजॉर्जी ऑब्वियसली पहला साल इनका SA20 में, पहले नहीं खेले, ये, ये इनका डेब्यू सीजन रहेगा एंड लास्ट मिनट इन्हें इंक्लूड किया गया इन डर्बन सुपर जायंट्स। क्यों? क्योंकि इंडिया के खिलाफ बहुत ही इंप्रेसिव रही है in the limited over series, ODIs में काफी इंप्रेस किया है इन्होंने। आप देख सकते हैं इनके एट डर्बन के स्ट्राइक रेट से कि टी ट्वेंटी इनका नेचुरल गेम नहीं है, बट ऑब्वियसली एक अच्छे प्लेयर हैं, तो वो हिसाब से जीएल में आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि टी ट्वेंटी के लिए क्राफ्टेड या बने हुए नहीं है, मे बी इन्हें मैं बेस टीम में नहीं लूंगा। Remember to sign up on MyMaster11 and Exchange22, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे top offers, so don't forget to sign up right away, no TDS and no GST. तो ये हुई हमारे गिव अवेज की बात। गिव अवे तो आप ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हो, आपको पहले बताया था मैंने 2 टीम्स के साथ ऑन MyMaster11 एंड ये मेरे one of the favourite players Heinrich Klaasen. Last year MICT के खिलाफ थोड़ा सा स्ट्रगल किया था इन्होंने, 2 मैचेस में सिर्फ 36 रन एंड क्यों, ये आपको उस रिस्क ड्रॉप सेक्शन में दिखेगा। एक चीज ऑफ स्पिन, बट मेन चीज जो मैं आपको बताऊंगा, सब कुछ मैं कार्ड पे लिखूंगा तो फिर बातें कौन सुनेगा। बात यह है कि जब इन्हें आप विथ पेस डालते हो ऑन द बॉडी तब इन्हें तकलीफें हो सकती है। एंड ओली स्टोन है सामने जो उसी तरीके के बॉलर हैं, तो ओली स्टोन इनको उस हिसाब से परेशान कर सकते हैं, बट जिस तरीके का फॉर्म है क्या मैं इन्हें छोड़ूंगा, बिल्कुल भी नहीं। So Heinrich Klaasen definitely a very good pick, just that वो एक फेज में थ्रेट रह सकता है, बट अगर वो फेज में वो निकल गए तो फिर आपकी टीम वहीं पे खत्म कर देंगे अगर आपने नहीं लिया। Same for Nicholas Pooran, one of the best spin hitters, spin को बहुत अच्छा खेलते हैं in the middle overs and इस ट्रैक पे वैसे भी अगर वो फ्लैट वाली बैटिंग ट्रैक निकाली इन्होंने तो फिर टर्न की खास आशंका आप नहीं रख, रख सकते। सिर्फ इशू क्या इनके साथ स्टार्टिंग से रिस्क पे रिस्क लिए जाते हैं, बट इनके साथ फैंटेसी वैल्यू काफी अच्छी है। एज अगर इनको एक अच्छा बाउंसर नहीं मिला या अगर आपको अवे स्पिन से आप इन्हें नहीं पकड़ पाए तो वापस इनकी ट्रेन वहां पे शुरू हो जाएगी। John John Smuts last year खेले थे ये वर्सेस MICT, तब खेल रहे थे फॉर ईस्टर्न केप सनराइजर्स, अब यहाँ पे शिफ्ट हो चुके हैं। अब ऑफ लेट ये ज्यादा बॉलिंग कर रहे हैं एंड फ्लोटिंग बैटर बन चुके हैं। आप रिसेंट इनकी डोमेस्टिक रिकॉर्ड देखो तो बहुत सारे विकेट्स लिए इन्होंने, बट इन कंडीशन में क्या इन्हें स्पिन मिलेगा? अगर वो स्पिन वाली ट्रैक निकल के आई तो इनका काम डबल हो जाएगा वहां पे। एंड आप देख सकते हो एट डर्बन इन्होंने काफी रन मारे हुए हैं पहले, वर्सेस MI Cape Town कुछ खास रिकॉर्ड नहीं, ना कोई विकेट्स इनके नाम। ऑब्वियसली अगर ये इस टीम के फिफ्थ या सिक्स्थ ऑप्शन भी रहे तो भी इनके लिए जो ओवरऑल फैंटेसी वैल्यू आपकी ठीक ठाक इनसे निकल के आ सकती है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। ड्वेन प्रिटोरियस आई थिंक इनके डेथ ओवर्स में बहुत इंपॉर्टेंट होंगे ये एंड एकदम यूटिलिटी प्लेयर हैं, नीचे आके कुछ रन भी कर सकते हैं। प्रॉब्लम क्या थी last year Durban Super Giants को 6-7 बॉलिंग ऑप्शन भी रास नहीं आ रहे थे, 8-9 बॉलिंग ऑप्शन हर गेम में खिला रहे थे एंड वो हिसाब से इनके ओवर्स बार बार कट रहे थे। बट आई थिंक इस साल में भी इनका मौका बढ़ना चाहिए, इस काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे इनके लिए। And last year versus MI Cape Town 2 wickets ये ले चुके हैं, एट डर्बन भी इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, तो बिल्कुल इन्हें ट्राई किया जा सकता है। वी एन मुल्डर, इनके साथ प्रॉब्लम क्या है कि ऐसे टाइप के बॉलर है कि जब पिच में अप फ्रंट कुछ हेल्प हो तो या वहां पे उनका काम बनता है। डर्बन में हमने लास्ट ईयर कोई भी गेम में ऐसे कुछ खास मूवमेंट नहीं देखा था अप फ्रंट, सो वो हिसाब से एक तकलीफ हो सकती है। लास्ट ईयर हमने इन्हें ओपनिंग करते हुए भी देखा था, बट इस साल काफी ऑप्शंस है तो मैं उस हिसाब से इन्हें नहीं देख रहा, तो अभी के लिए ये सिर्फ एक जीएल ऑप्शन ही है। केशव महाराज बहुत ही रिस्ट्रिक्टिव स्पिनर है, प्रेशर वो हिसाब से बनाते हैं, बट इनके साथ प्रॉब्लम क्या है, ज्यादा विकेट्स ये लेते नहीं। इनकी इकोनॉमी रेट हमेशा आप देखोगे अच्छी रहेगी, बट विकेट्स खास इनके पास आते नहीं है। जिनका जो कोटा है ट्वेल्थ थर्टीन ओवर तक खत्म हो जाता है एंड हेंस आप इनका जो रिकॉर्ड देख रहे हो कुछ खास है नहीं, एंड फॉर्म भी इनके साथ कुछ खास रहा नहीं है अब तक। Matchups इंटरेस्टिंगली इनके अच्छे वर्सेस MICT, क्योंकि MICT में काफी सारे राइट हैंडर्स हैं इन द मिडिल ऑर्डर, तो वो हिसाब से जीएल में आप इन्हें बिल्कुल ट्राई करिए, क्योंकि अगर एक कोलैप्स हो गया specially under a big chase तो वहां पे इनका काम बन सकता है। जूनियर डाला power play and middle overs bowler हैं, थोड़े इन्फोर्सर टाइप के प्लेयर हैं, काफी पेस के साथ डालते हैं, बट प्रॉब्लम क्या है इनकी एक्यूरेसी, कभी कभार he is all over the place and that can be a problem. Last year was MICT नहीं खेले थे एंड एट डर्बन 7 मैचेस में 7 विकेट्स हैं, तो ये एक अच्छे प्लेयर हो सकते हैं, बिल्कुल ट्राई कर सकते हो इन्हें आप वापस, स्पेशली जब पहले बॉलिंग कर रहे हैं। रीस टॉपली ऑल फेजेस बॉलर बहुत ही इंप्रेसिव रहे हैं ऑफ लेट, एंड मेरे हिसाब से जो डेथ में एंड पावर प्ले में अगर कोई कंबाइन होके डाल रहा है अच्छे से तो आई थिंक रीस टॉपली उस नंबर में कहीं टॉप पे आ रहे हैं। फ्लैट डेक्स में इन्हें प्रॉब्लम हो सकती है एज चेंज अप्स इनकी जो की करेंसी है यहाँ पे ज्यादा काम नहीं आएगी, बट आई स्टिल थिंक क्योंकि मेन बॉलर हैं टीम के, इन्हें अच्छा खासा 4 ओवर्स का मौका मिलना चाहिए एंड विकेट्स इनके निकलने चाहिए। एट डर्बन डाल चुके हैं डर्बन में पहले 4 मैचेस में 5 विकेट्स हैं and versus MICT 2 matches 2 wickets. तो ये हुई डर्बन सुपर जायंट्स की बात। अब चलते हैं एमआई केप टाउन की तरफ। First player of the day Grant Roelofsen, right hand batter, wicket keeper. Last year थोड़ा सा स्ट्रगल किया था इन्होंने for momentum, if that is the right word, and for जैसे कहते हैं उनका स्ट्राइक रेट वहां पे थोड़ा सा कंसर्न रहा लास्ट ईयर, बट जैसे आप देख सकते हो वर्सेस DSG 2 मैचेस 62 रन, काफी एक ठीक ठाक नॉक थी इनकी। जैसे मैंने कहा ज्यादा पेस नहीं पकड़ का, पकड़ पाए in that knock, and at Durban 5 matches 69 run and 94 की स्ट्राइक रेट, तो एक ठीक ठाक प्लेयर है। जैसे मैंने कहा इन द पावर प्ले इनकी तकलीफें रही हैं, बट I think कि वो हिसाब से अगर आप जीएल में ट्राई कर रहे हो सम डिफरेंशियल कीपर्स तो ये एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे। I think currently batting section में इन्हें जगह मिली है। रायन रिकल्टन एक और बहुत ही इंप्रेसिव प्लेयर, एंड, uh, इन दोनों प्लेयर्स का डोमेस्टिक सीजन ठीक ठाक रहा है, एंड I think जो पहले भी ये टी ट्वेंटीज खेल चुके हैं डोमेस्टिकली वहां पे अच्छा किया है इन्होंने, तो वो हिसाब से I think ये दोनों प्लेयर्स को आप ट्राई कर सकते हो। बट क्योंकि इतना सारा इंटरनेशनल क्वालिटी है इन दोनों टीम्स में, इन्हें बेस टीम्स में फिट करना मुश्किल होगा। बट अगर फ्लैट आउट कंडीशंस है, ये पहले बैटिंग कर रहे हैं, तो बिल्कुल जीएल में आप इन्हें बिल्कुल ट्राई करिएगा। ये दोनों जो है सिमिलर स्टाइल के प्लेयर्स है, अपफ्रंट मूवमेंट के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, बट ऑन दी अप अच्छा खेलते हैं, स्पिन के सामने इनकी तकलीफें हैं। तो दोनों प्लेयर्स को ऐसे ही मैं सम अप करूंगा। फिर चलते हैं आगे की तरफ। रासी वैंडर डूसन एक इंप्रेसिव प्लेयर, स्पिन को बहुत ही अच्छा खेलते हैं in the middle overs, and versus DSG 2 matches 44 runs and strike rate of 125। At Durban 17 matches 404 runs, अच्छा खासा एवरेज एंड स्ट्राइक रेट, तो बिल्कुल एक बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं। स्लो डेक्स पे थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, बट ये डेक मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि स्लो होनी चाहिए, so should be a good player. Dewald Brevis off late, uh, सुर्खियों में रहे हैं एंड बहुत ही अच्छे खिलाड़ी, ये भी बहुत ही अच्छी शॉर्ट रेंज है इनकी, बेबी ये भी माना जाता है इन्हें। पेसी ट्रैक्स में हमने देखा है कि अगेंस्ट द बाउंसर थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं, बट सामने वाली टीम में मैं ऐसे कोई बॉलर को नहीं देख रहा अनलेस जूनियर डाला आपको एक सरप्राइज, अ, बाउंसर डाल दे, वो हिसाब से मैं नहीं देख रहा कि कोई भी ऐसा एक्यूरेट बॉलर हो जो इन्हें बाउंसर के साथ सरप्राइज कर पाए। बट इनका जो रिकॉर्ड है वर्सेस डीएसजी 2 मैच में सिर्फ 13 run and at Durban in 3 matches just 18 run, तो इनका जो रिकॉर्ड है थोड़ा सा कंसर्निंग है एंड वो हिसाब से इसलिए अभी के लिए आप वहां पे एक हैंड मार्क देख रहे हो, क्योंकि इनके जो Matchups भी है केशव महाराज एंड उन सारे बॉलर्स के सामने कुछ खास नहीं है। लियम लिविंगस्टन, इनके लिए वापस फॉर्म एक बहुत ही बड़ा कंसर्न रहा है। एक आध बड़ा नॉक देखा हमने इन द वेस्ट इंडीज, उसके अलावा बिग प्रॉब्लम। एंड आप देखते हो ये थोड़ा आके ऑफ स्पिन लेग स्पिन दोनों डाल लेते हैं एंड जहाँ पे डेक स्पिन को फेवर करती है वहां पे इनके लिए बैटिंग थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है, बट ये एक अच्छी डेक होनी चाहिए, so we should be able to see some runs of Liam Livingstone. Sam Curran form इनके लिए सबसे बड़ा कंसर्न, वापस बहुत सारे रन्स खाए इन्होंने भर भर के वर्सेस वेस्ट इंडीज एंड जैसे आप देख सकते हो एट डर्बन इन टी ट्वेंटीज वापस इन, इन्होंने इन्हें एक भी विकेट नहीं मिला in the last year. And मैं कहूंगा कि अभी के लिए इन्हें टीम में रखूंगा, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है ऐसे टाइप के प्लेयर के साथ आके 6 या 7 नंबर पे बैटिंग भी करेंगे। लास्ट ईयर प्रमोट भी हुए थे at number, uh, at 1 down 2 down, plus आप इनके साथ 3 से 4 ओवर देखोगे तो अगर इनका खराब दिन भी रहा तो भी 30-40 पॉइंट अगर इन्हें मिल गए तो हमारा फैंटेसी के हिसाब से काम वहां पे बन जाता है। जॉर्ज लिंडा बहुत ही इंप्रेसिव प्लेयर, एकदम स्टंप टू स्टंप डालते हैं, एक्यूरेट लाइन, फ्लाइट करते हैं, टर्न मिलती है इन्हें ऑफ द पिच, बट इस पिच पे क्या टर्न होगी that will be the big question. Versus Durban Super Giants, 2 matches 1 wicket and 38 runs, and at Durban 13 matches 13 wickets. ये जो डेटा है also include domestic T twenty, जो पुराने पुराने टी ट्वेंटी, उस सबका data E S P N Cricinfo, thanks to them यहाँ मुझे मिल गया है। तो ये हुई जॉर्ज लिंडा की बात। Kieron Pollard obviously a big player, इनके लिए कैप्टन, इस पिच पे इन्हें बैटिंग करना पसंद आना चाहिए, बट क्या फॉर्म इनके साथ है that is a big question, क्योंकि ऑफ लेट ज्यादा क्रिकेट खेले नहीं है, बट Matchups इनके ठीक ठाक versus the bowlers in front of him. तो जीएल में वापस इन्हें ट्राई करूंगा, इस काफी लो आते हैं, बॉलिंग का भी इनका मौका मेरे हिसाब से तो नहीं आएगा। बट एट डर्बन जो पहले वापस इनका जो लास्ट गेम है डर्बन था बहुत पहले था, बट 163 की strike rate and 238 run in 8 matches, तो ऑब्वियसली जीएल में ट्राई करना बिल्कुल बनता है। डुआन यानसन इंप्रेसिव प्लेयर हैं, थोड़ा हिटिंग भी कर देते हैं down the order, pace and bounce पे डिपेंड करते हैं। 2 matches 1 wicket versus Durban Super Giants and at Durban एक मैच में एक विकेट, वापस एक जीएल प्लेयर एज इनका भी कोटा फिक्स नहीं है। Kagiso Rabada right arm pacer, all phase bowler, एकदम फास्ट बॉलर हैं, one of the most fearsome. इनके लिए एक प्रॉब्लम क्या रही है ऑफ लेट कि इन्हें पावर प्ले में खास कुछ विकेट्स मिल नहीं रहे हैं, एंड एक जीएल ड्रॉप अगर मैं कहूँ कौन होगा इस गेम में, आई थिंक कगीसो रबाडा एक जीएल ड्रॉप बन सकते हैं। इस बात का ध्यान रखिए कि क्योंकि उनके लिए वो पावर प्ले विकेट से कंसर्न रहे हैं, जीएल में आप चांस ले सकते हो, बट क्योंकि हर फेज में डालते हैं विकेट्स इन्हें मिल सकते हैं इन एनी अदर फेज, क्योंकि कोटा इनका ऑलमोस्ट सर्टेन है। लास्ट ईयर वर्सेस डीएसजी एक मैच में 3 wicket and at Durban 10 matches 19 wickets, तो रिकॉर्ड एक और प्रॉब्लम वहां पे to drop him and small league में लेना, ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो। नुआन तुषारा पहले डालते हैं तो दोनों आंखें बंद करके आप इन्हें पिक कर लीजिए, क्योंकि जिस तरीके के बॉलर है एकदम स्टंप टू स्टंप के डालते हैं। ऑब्वियसली एक्यूरेसी एक कंसर्न है, मैं मना नहीं करूंगा, बट क्योंकि पेस से डालते हैं उस टाइप के लाइन पे, लेंथ पे डालते हैं जहाँ खेलना बहुत मुश्किल है। अगर इनके 3 बॉल भी ऑन द मार्क रहे आउट ऑफ 18 या 24 जितने भी ये डालते हैं तो आपका काम वहां पे बन जाएगा। 2 या 3 विकेट अगर आपको मिल गए तो वो हिसाब से आपका काम बन जाएगा। सेकंड इनिंग्स में फिर भी एक कंसर्न हो सकते हैं। ऑब्वियसली यहाँ पे नहीं खेले हैं ना अगेंस्ट डर्बन खेले हैं पहले, तो definitely a good pick if bowling first. Ollie Stone एकदम इन्फोर्सर टाइप के बॉलर हैं एंड डालते हैं the middle overs, opening overs. तो अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं मुझे ये ज्यादा पसंद, क्योंकि एट डर्बन हमने देखा है कि पहले बैटिंग में बहुत सारे रन बनते हैं, तो सेकंड बॉलिंग में आके अंडर प्रेशर विकेट्स निकाल सकते हैं। Last match last time versus Durban Super Giants एक मैच में 4 विकेट्स ओली स्टोन के नाम, तो बिल्कुल इन्हें मत मिस करेगा when they bowling second.
अब चलते हैं Matchups की तरफ। Klaasen versus Rabada, 0 of 3 balls and 2 wickets, एक बहुत ही बड़ा मैचअप यहाँ पे आपको दिख रहा है। पुरान वर्सेस रबाडा वापस एक बहुत बड़ा matchup, 30 of 21 and 2 wickets. Quinton de Kock versus Sam Curran, 18 of 20, काफी खराब ये स्टार्ट क्यूडीके के लिए, यानी एक बार आउट हो चुके हैं। And Rassie van der Dussen versus Keshav Maharaj, dismissal नहीं है बट आप स्ट्राइक रेट देखिए 73 का एंड 15 बॉल्स, तो ऑब्वियसली कुछ इंटरेस्टिंग नंबर्स यहाँ पे। एंड जब आप जीएल में अपनी टीम्स बना रहे हो, रोटेशंस कर रहे हो, जब आपको पुरान को ड्रॉप करना है तो आप किसको सीवीसी करोगे, ये उसका जवाब इस स्लाइड से आपको मिल जाना चाहिए। अब चलते हैं हमारे आज की फैंटेसी टीम की तरफ। फैंटेसी टीम की बात की जाए, we start with the keeping section. Quinton de Kock, Nicholas Pooran, Heinrich Klaasen, अच्छी बैटिंग पिच पे आप किसको भी नहीं छोड़ सकते। आज तीनों ऐसे प्लेयर्स हैं अपने दिन पे अपना हमारा गेम पूरा एक खत्म कर सकते हैं। Rassie van der Dussen, Kyle Mayers, क्योंकि बैट एंड बॉल दोनों से अपॉर्चुनिटी मिलेगी, मैं चांस लेना नहीं चाहूंगा। एंड डेवाल्ड ब्रूइस, क्योंकि बहुत ही डेंजरस खिलाड़ी है। मैथ्यू ब्रेट्सकी डेफिनेटली Grand League में ट्राई करिए, same for Grant Roelofsen. Allrounders Dwaine Pretorius, Liam Livingstone, already आपको मैं बता चुका हूं प्लेयर कार्ड्स में क्यों। अगर आपने प्लेयर कार्ड्स का सेक्शन नहीं देखा है, अगर आप यहाँ पे आके डायरेक्टली टीम देख रहे हो तो आपका कोई काम का नहीं है प्रीव्यू, क्योंकि जो भी डिस्कशन करनी थी हर प्लेयर की वो मैं प्लेयर कार्ड्स में कर चुका हूं। तो बिल्कुल जाके हर प्लेयर का प्लेयर कार्ड ना कि देखिए, बट जो कहा है वो बिल्कुल सुनिए भी। तो Liam Livingstone, Dwaine Pretorius and Sam Curran, my top picks from this section. And पूरी FCP फैमिली को ज्वाइन करना है जो गिव अवे दो टीम्स के साथ अभी के अभी ये है SEC वर्सेस JSK के मैच का गिव अवे, ये दूसरे मैच में भी जल्दी खुलेगा। MyMaster11 हमारा Refer Code है FCP एंड ऐप का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो अभी जाके जुड़िए। अब चलते हैं आगे की टीम की तरफ। तो ये वो ऑलराउंडर्स की बात, and in the bowlers Kagiso Rabada and Reece Topley होंगे आपके टॉप 2 पिक्स। तो ऑब्वियसली यहाँ पे ज्यादा रिस्क आप नहीं देख रहे हो, जो लो पिक्स है वो है Heinrich Klaasen and Dewald Brevis, but क्योंकि एक अच्छी बैटिंग पिच है मैं ज्यादा चांस नहीं लेना चाहूंगा ऑन द बैटर्स, अनलेस मैं पिच रिपोर्ट में ये सुनूं कि आज वो जो स्लो वाली डर्बन पिच है उसको कवर्ड से निकाला गया है। उसके अलावा मैं चांस नहीं लूंगा किसी और पे भी। कैप्टन वाइस कैप्टन आज बता देते हैं क्योंकि कार्ड्स वाले सेक्शन में वो पार्ट स्किप हो गया। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए, top picks obviously Quinton de Kock and Nicholas Pooran, क्योंकि जिस तरीके की बैटिंग करते हैं इस पिच को सूट करना चाहिए। एनरिक क्लासेन भी बिल्कुल उसी सेक्शन में रहेंगे। अगर आपको थोड़ा सा सेफ जाना है, if Dwaine Pretorius bowls first एक अच्छी चॉइस बन सकते हैं, 3 से 4 over and some big hitting down the order. Same for Sam Curran. तो अगर आपको थोड़ा सा सेफ जाना है तो आप इनके साथ जा सकते हो। प्रॉब्लम क्या है इन ऑलराउंडर्स के साथ कि फॉर्म इनके लिए कंसर्न रहा है।
तो अभी के लिए ये रही मेरी फैंटेसी टीम। इंश्योर कि आप लाइक बटन अभी हिट करिए एंड आप चलते हैं grand league option. Grand league options for the day, low select dark horse picks, Dewald Brevis already पता है आपको क्यों, Nuwan Thushara and Ollie Stone already आपको बता चुका हूं कौन से सिचुएशन में किसको लेना है। Nuwan Thushara while bowling first, Ollie Stone while bowling second. अभी के लिए बेस टीम में फिट नहीं हुए, बट देखते हैं आफ्टर द टॉस की कहाँ उनको फिट इन किया जाए। High select droppers bomb, Sam Curran obviously based on form and Heinrich Klaasen. यहाँ पे सिर्फ एक ही रीजन है कि क्यों इन पे मैं रिस्क ले सकता हूँ, वो इसलिए क्योंकि कभी कभार अगर इनका नंबर थोड़ा लो आ जाता है, समझिए इन द बैटिंग ऑर्डर हम देखते हैं कि फाइव या सिक्स नंबर पे स्लॉटेड इन है, एंड अगर डर्बन को एक अच्छी स्टार्ट मिल जाती है क्योंकि टॉप ऑर्डर भी इनका बहुत ही ज्यादा अच्छा है, तो वो केस में मे बी इन पे आप छोटा सा रिस्क ले सकते हो। बट उसके अलावा मैं कहूंगा कि स्मॉल लीग्स में तो बिल्कुल इन पे सेफ जाइए। Grand league captaincy vice captaincy options, Kyle Mayers, Dewald Brevis while batting first, batting second, bowling first, Pretorius and Topley, and in both situations QDK, Pooran and Liam Livingstone. तो ये रही मेरी आज की चॉइसेस। आई होप आप सबको ये प्रीव्यू पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो remember to join us on Telegram, final teams and updates आपको वही मिलेंगी। And just for fun predict in the comments आपको क्या लगता है आज कितने रन मारेंगे काइल मेयर्स, बिकॉज काइल मेयर्स के साथ हमेशा वो अनसर्टेनिटी रहती है। So predict in the comments how many runs Kyle Mayers will score. जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए, and thank you so much for tuning in, thank you so much for all the love and all the support.